Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब के चैनल पे। दोस्तों इस केमिकल सेक्टर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मतलब इस केमिकल सेक्टर के स्टॉक को कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, मार्केट चले या गिरे इसको रॉकेट बनना ही है। और लगातार इसमें रॉकेट रैली हो रही, विस्फोट में विस्फोट होते चले जा रहे हैं। बहुत नीचे के लेवल से वीडियो बनाया था दोस्तों, फर्स्ट टाइम बताऊंगा किस प्राइस से बनाया था और आज ये स्टॉक कहाँ पहुँच चुका है। दोस्तों टॉप क्लास कंपनियाँ ही निवेशकों को माला माल करती हैं और आपके सामने सबसे बड़ा एग्जाम्पल मैं अभी आपको दिखाऊंगा इस वीडियो के अंदर कि कैसे स्टॉक देखते देखते रॉकेट बन गया। तो स्टॉक कौन सा बताऊंगा, रहिएगा वीडियो में, पसंद आए लाइक कर दीजिएगा, आए चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब करना मत भूलिए। चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। दोस्तों top class company chemical sector को बिलोंग करने वाली Yasho Industries आपके सामने आ चुका है। और सबसे पहले बताऊंगा टू एट्टी नाइन रुपीज़ पे फर्स्ट टाइम वीडियो बनाया था। प्राइस ज़रा स्क्रीन पे देख लीजिए, तेरह सौ अस्सी रुपये आपके सामने लगभग। तो दोस्तों स्टॉक जब मोमेंटम देते हैं ना तो हाथ नहीं आते हैं, मैं आपको हज़ार बार ये बात बता चुका हूँ। और आपके सामने एग्जांपल के तौर पे सबसे बड़ा स्टॉक मैंने लगाया, देखते ही देखते स्टॉक जो रॉकेट बनाया ना, आज के दिन का मोमेंटम पहले आप देख लीजिए, ऑलमोस्ट सर्किट के आसपास दोस्तों तेरह सौ अस्सी रुपये के आसपास देखने को मिला। एक हफ्ते की रैली देखिए दोस्तों, आप तेज़ी इसे कहते हैं, थर्टी सेवन परसेंट से बड़ा मूव है एक हफ्ते के अंदर। महीने भर में दोस्तों अस्सी परसेंट की रैली दोस्तों स्टॉक में ये होता है मोमेंटम इसे कहते हैं। अस्सी रुपये अस्सी परसेंट का मोमेंटम सिर्फ महीने भर में, छः महीने में आप देख सकते हैं तीन सौ सड़सठ परसेंट के भयानक रिटर्न। और साल की शुरुआत से तो रॉकेट बना हुआ है दोस्तों स्टॉक, करीब छः सौ इकसठ परसेंट, माफ़ करें सात सौ इकसठ परसेंट के रिटर्न है। वहीं एक साल के अंदर स्टॉक ने पैसा दस गुने से ज़्यादा कर दिया है, क्योंकि नौ सौ दस परसेंट की रैली आपके सामने है। और दोस्तों दो हज़ार अठारह में मात्र सौ रुपये का स्टॉक हुआ करता था और आपके सामने ये बारह सौ छाछठ परसेंट के रिटर्न है, ये देख लीजिए, तेज़ी से कहते हैं। तो दोस्तों जब कोई स्टॉक मूवमेंट में आता है ना, फिर हाथ लगाना उसका थोड़ा मुश्किल हो जाता है। हालांकि कंपनी बहुत ही छोटी है अभी एक, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ऑलमोस्ट पंद्रह सौ करोड़ का मार्केट कैप है, सेवेंटी वन के पी पे कामकाज कर रही है दोस्तों। तो स्टॉक लगातार नए कीर्तिमान हासिल करता जा रहा है, हाई पे हाई लगा रहा है। आज के दिन भी सर्किट के आसपास क्लोजिंग करीब तेरह सौ उन्यासी रुपये पैंसठ पैसे की रही है दोस्तों, और एक सौ इकतीस रुपये फिफ्टी टू वीक लो है। तो ऐसे दोस्तों स्टॉक्स हैं ये। तो आपको मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप तुरंत खरीद लीजिए जाके, खरीदना था तो दोस्तों मैं तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ हर रेट पे वीडियो बनाया हूँ, टू एट्टी नाइन पे भी बनाया था। अब जब इसमें करेक्शन आएगा दोस्तों तब बाइंग कीजिएगा। मेरा मकसद आपको बस बताना था कि ये स्टॉक में मोमेंटम क्या है। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ ये कौन से सेक्टर में, मतलब किस केमिकल चीज़ों में कामकाज करते हैं, उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों मैंने आपको पहले भी कई बार बताई कि जो Yasho Industries है वो स्पेशलिटी केमिकल और दोस्तों साथ ही साथ फाइन केमिकल के अंदर ग्लोबल सप्लायर तो है ही, साथ ही साथ मैन्युफैक्चरर भी है। और इसके क्या क्या प्रोडक्ट हैं आपको वो भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा, बस आप थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। तो मैंने आपको पहले भी कई बार बताया कि एरोमा केमिकल बनाती है, जो कि दोस्तों सुगंधित चीज़ों में इस्तेमाल होता है, लाइक कैंडल्स आपने देखी होंगी, बहुत सारी अगरबत्तियों में भी इस्तेमाल होता है दोस्तों। रबड़ के लिए केमिकल बनाती है दोस्तों, और दोस्तों रबड़ केमिकल प्री प्री डिस्पर्स्ड करके दोस्तों केमिकल होता है। रबड़ केमिकल बनने से पहले का जो एक फॉर्म है उसको बोलते हैं फूड ऑक्सीडेंट, मतलब फूड के अंदर जो प्रिजर्वेटिव पड़ते हैं। आपने देखा होगा बहुत बार आपने किसी रेस्टोरेंट्स में खाना खाया होगा, लेकिन आपको पता नहीं है कि हमेशा खाना ताज़ा तो मिलता नहीं है, वो खाना जो बचता है वो उसमें प्रिजर्वेटिव का इस्तेमाल किया जाता है, वो होते हैं दोस्तों फूड एंटीऑक्सीडेंट इसे कहा जाता है। लुब्रिकेंट में भी इसका इस्तेमाल है, साथ ही स्पेशलिटी केमिकल में तो काम करती है और फाइन केमिकल में भी काम करती है। तो Yasho industries एक टॉप क्लास बिजनेस वाली कंपनी है। गिरावट के दौर पे इसे बाई करना है, अभी जल्दीबाजी नहीं करनी है। जल्दीबाजी करेंगे तो लॉस हो सकता है, क्योंकि स्टॉक में जब इतना हैवी मोमेंटम आता है तो गिरावट भी कभी भी आ सकती है। और ये एक माइक्रो कैप कंपनी है या स्मॉल कैप कंपनी है, ये कभी भी जितनी तेज़ी से ऊपर गई है थोड़ा बहुत गिरावट भी दिखा सकती है, तो उसके लिए आपको प्रिपेयर रहना चाहिए। पसंद आए वीडियो लाइक करना, चैनल पर आए पहली बार सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you for watching.